जय हैं दोस्तों अवद स्टेडी सेंटर महभूब गंज में एक बार फिर से आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है मित्रों पिछले वीडियो में आप सबने हिंदी के स्वर और बेंजन के बारे में पढ़ा आज हम सब वाक्यान्स के लिए एक सब्द का अध्यान करेंगे जो अक्सर प्रतियोगी परिछाओं में दो से तीन नमबर उच लिए जाते हैं तो आईए शुरू करते हैं जिसे जीता ना जा सके उसको हम कहते हैं अजे अगला है जो कुछ नहीं जानता हो उसे अग्य कहते हैं जो बहुत कुछ जानता हो उसे बहुग कहते हैं हम यहाँ पर आप सब लोगों को बताते चलें कि मैं यहाँ पर फालतू चीज नहीं रखा हूँ क्योंकि इसमें वही चीज में रखा हूँ जो बार-बार रिपीट होते आए हैं अन्य परतियोगी परिछाओं में मैं उसी चीज को यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ जिसे जो कम जानता हो उसे अलपक्ग कहते हैं अगला है जिसे मापा ना जा सके उसे आपर्मिय कहते हैं अगला है जो अधिक बोलता हो उसे वाचाल कहते हैं तथा जो कम बोलता हो उसे अलपभासी या मितभासी कहते हैं अगला है जो कम खर्च करने वाला हो उसे मितव्यई तथा परवत के पास की भूमी ध्यान दीजेगा दोस्तों परवत के पास की भूम या परवत की तलहटी ये दो नाम से हैं इसको हम कहते हैं उप्त्यका ये बार-बार एक्जामों में आता है अगला है जो छीड ना हो सके उसे अच्छा है अगला है जो स्वयम उत्तन हुआ हो उसे स्वयम भू तथा अपना हित चाहने वाला स्वार्थी के नाम से जानते हैं अगला है जो युद्ध में इस्थिर रहता है उसे हम युदिश्थिर कहते हैं अगला है भेड का बच्चा इसको हम मेमना कहते हैं जिसे मोच की कामना हो उसे मुमुच्छु कहते हैं अगला है परवत की कन्या, इसको हम पारवती के नाम से जानते हैं, अगला है जो हुकती बार-बार कही जाए, उसे हम कहते हैं पुनरुकती, अगला है जिस अस्थान पर अभिनेता अपना बेस बिन्यास करते हैं, उसे हम कहते हैं नेपत्थे हाँ तो अगला देखिएगा जो उत्तर ना दे सके उसके लिए है निरु उत्तर अगला है अभी अभी जन्म लेने वाला उसको कहते हैं नवजाद अगला है नया नया आया हुआ वाक्यांस के लिए एक सब्द है नवा गंतु अगला है, दो बार ज़न्म लेने वाला, इसको कहते हैं दुविजिद अगला है, जिसे ईस्वर पर विश्वास ना हो, उसको कहते हैं नास्टिक अगला है, चारों ओर से जल से घिरा हुआ भुभाग, उसको कहते हैं टापू अगला है जो बीत चुका हो उसको कहते हैं गत अगला है जो इंद्रियों के ज्ञान के बाहर है उसको कहते हैं गोतीत जिसका हाथ बहुत तेथ चलता हो इसको कहते हैं छिप्रहस्त अगला है किसी की कृपा से पूरी तरह संतुष्ट इसको कहते हैं कृतार्थ अगला है जो किये गए उपकारों को जानता हो उसको कहते हैं कृतग्यन अगला है किसी के उपकार को न मानने वाला इसको कहते हैं कृतग्यन अगला है जो कुछ जानने की इच्छा रखता हो उसको कहते हैं जिग्यासू अगला है कंजूसी से धन ब्याई करने वाला इसको कहते हैं किरपड अगला है अंडे से जन्म लेने वाला इसको कहते हैं अंडज अगला है जहां गमन न किया जा सके इसको कहते हैं आगम अगला है जो बिना भुलाए आया हो उसको कहते हैं अनाहूत अगला है जिसके पास कुछ ना ना हो उसको कहते हैं आकिंचन तो मित्रों इसमें देख लीजिएगा इसमें जो आपके बहुत महत्पूर तो सभी हैं लेकिन इनमें से जो बहुत ज्यादा महत्पूर हैं आपके हैं जो उत्तर न दे सके अरथा निर्श उत्तर और इधर अभी अभी जन्म लेने वाला और इसमें देख़िए दो बार जन्म लेने वाला दूजिवाला और जिसे इस्वर पर विश्वास ना हो नास्तिक और यहाँ पे नीचे आईएगा ये तीनों किसी की किरपा से पूरी तरह संतुष्ट जो किये गए उपकारों को जानता हो और किसी के उपकार को ना मानने वाला ये सब जो है बहुत ही इनपॉर्टनट है अगला है नीचे आपका जिसके पास कुछ ना हो आकिंचन और है जो बिना बुलाए आया हो उसे अनाहूत ये सब बहुत बार एक्जामों में पूछा गया है तो अगला देखिएगा पूरव और उत्तर के बीच की दिसा इसको कहते हैं इसान अगला है पायर से लेकर सिर्टक ये पहुत बार एक्जाम में पूछा जाता है पैर से लेकर सिर्थ तक इसको कहते हैं आपाद मस्तक अगला है उपर की ओर जाने वाला इसको कहते हैं उर्धो गामी अगला है बालक से ब्रिध तक इसको कहते हैं आबाल ब्रिध अगला है वह इस्तिरी जिसका पती परदेश से लवटा हो इसको कहते हैं आगत पतिका अगला है वह इस्तिरी जिसका पति आने वाला है उसको कहते हैं आगमिस्त पतिका अगला है वह इस्तिरी जो सूर को कभी न देख सके उसको कहते हैं असूर में पस्या अगला है जिसका खंडन न हो सके उसको कहते हैं अकाटए अगला है जिस पर मुकदमा चल रहा हो उसको कहते हैं अभियुक्त अगला है जो छाती के बल चलता हो उसको कहते हैं उदग या सर्प अगला है वह इस्तिरी जिसके पति ने त्याग दिया हो उसको कहते हैं परित्यक्तका तो मित्रों आगामी एक्जाम के लिए यह है जो कोश्चन हमने आप लोगों को पढ़ाया वाक्यांस के लिए एक सब बहुत ही महत्पूर है तो इसके साथ ही मैं आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवा देता हूं जैहिन बंद्वात्रम